नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है एक आंसर की के बारे में। वो किस चीज़ का है? RRB Ministerial and Isolated Categories Official Answer key 2020-21 के लिए आपका नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि RRB Ministerial and Isolated Categories office official answer key वो कब जारी की जाएगी, RRB Ministerial and Isolated Category Official Answer key वो कितने बजे जारी की जाएगी और आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है आदि के बारे में। और साथ में आप ये बताऊंगा कि आपकी जो ऑब्जेक्शन डेट है वो क्या रहेगी, यानी अगर आपका कोई क्वेश्चन सही है आपकी तरफ से, बुक की तरफ से सही है, लेकिन वहाँ पे गलत कर रखा है, तो इसके लिए आपको ऑब्जेक्शन कैसे करना है वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। आज की जानकारी वो किस चीज़ के बारे में है? RRB Ministerial and Isolated Categories Answer key 2021 का अभी हाल ही में नोटिफिकेशन जारी हुआ है। जैसा कि हम जानते हैं, 1.3 लाख उम्मीदवारों ने सोलह रिक्तियों को भरने के लिए आवेदन किया था और इन सभी ने क्या है परीक्षा भी दी थी। तो इन पदों को भरने के लिए परीक्षा परीक्षा बोर्ड ने कंप्यूटर आधारित भर्ती परीक्षा 15 से 18 दिसंबर 2020 और 7 जनवरी 2021 को आयोजित की थी। परीक्षा के बाद उम्मीदवार बेसब्री से RRB Ministerial and Isolated Exam Solved Question Paper का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब इनका क्या है, जल्द इंतजार खत्म होने वाला है। तो इन पदों की भर्ती पर परीक्षा के लिए RRB MI exam answer sheet PDF जारी करने वाला है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने 22 फरवरी 2021 को आधिकारिक वेबसाइट पर मंत्री स्तरीय और पृथक श्रेणियों के पदों की भर्ती परीक्षा के लिए उत्तर कुंजी जारी करेगा। यानी आज आपकी आंसर की, आपकी ऑफिशियल आंसर की आज आपकी जारी कर दी जाएगी। उत्तर कुंजी जारी होने के बाद जो उम्मीदवार आरआरबी भर्ती परीक्षा में उपस्थित हुए थे वे 28 फरवरी 2021 को या उससे पहले क्या है RRB RRCB dot government dot in पर ऑनलाइन आपत्ति दर्ज कर सकते कर, दर्ज करवा सकते हैं अगर उनकी कोई आपत्ति है तो। तो आपको क्या ये टाइम भी बता दिया है कि आपके आंसर की कब जारी होने वाली है, RRB Ministerial and Isolated Categories Answer key वो कब जारी होगी, तो 22 फरवरी को जारी होने वाली है। अब बारी आती है कि कितने बजे जारी होगी, तो 22 फरवरी को यानी आज आपकी आंसर की वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम को पाँच बजे के आसपास कभी भी आपकी क्या है आंसर की जारी हो सकती है। तो चांस तो बनते हैं आपको दोपहर के बारह एक बजे तक आपकी आंसर की जारी कर दी जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, यानी RRB ministerial and isolated category का जो एग्जाम था उसकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर बात करें, एग्जाम कब हुआ था? पंद्रह से अठारह दिसंबर और सात जनवरी को आपका एग्जाम हुआ था, ऑनलाइन एग्जाम था। आंसर की आपकी बाईस फरवरी को जारी की जा रही है। ऑब्जेक्शन डेट की अगर बात करें तो कब है? अट्ठाईस फरवरी तक आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो। ऑब्जेक्शन कैसे करना है आपको, आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके वहाँ पे क्या आपको पता लग जाएगा कि कैसे क्या करना है, वहाँ पे सारी बातें आपको बताई हुई है, तो वहाँ से आप इसको चेक कर सकते हो। चलिए बात कर लेते हैं how to download RRB ministerial and isolated category official answer key 2021, यानी आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आप कुछ नहीं करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको एक इसका ऑफिशियल लिंक दिया हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके अपना सीधी ही आप अपनी आंसर की वो डाउनलोड कर सकते हो। आंसर की आपकी पीडीएफ के रूप में जारी की जाएगी, तो उसको आप डाउनलोड कर लेना, फिर अपने उत्तर मिला लेना, प्रश्न मिला लेना, जितने भी सही होते हैं। अगर आपको कोई ऐसे डाउट होता है कि हाँ मेरा सही है लेकिन वहाँ पे गलत है, तो आप उसके लिए आपत्ति भी दर्ज कर सकते हो। आपत्ति दर्ज करने की यानी ऑब्जेक्शन करने की लास्ट डेट की आपकी अट्ठाईस फरवरी है। तो आप आराम से आंसर की डाउनलोड करो, देखो, और जब भी आपकी आंसर की जारी की जाएगी सर्वर थोड़ा डाउन रहेगा, तो इसलिए कि आपको डाउनलोड करने में थोड़ी दिक्कत रहेगी। अगर आपकी आंसर की डाउनलोड नहीं हो रही है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके छोड़ देना, आपको बता दिया जाएगा। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसमें मैंने आपको बताया है कि अभी हाल ही में आरआरबी ने घोषणा की है कि RRB ministerial and isolated category official answer key जारी होने वाली है। तो ये कितने बजे जारी होगी, कब जारी होगी और आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है, आदि बातें मैंने यहाँ पे बता दी है। आशा करता हूँ मैंने आपको जो जानकारी दी आपको अच्छी लगी है और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा होगा उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या है वो जानकारी देख सको। तो आज की इस जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।